नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूं Ashok Wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम एक्सरे। जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अपने इंडिया गठबंधन की सरकार का शपथ विधि करवा रहे थे, स्वयं उन्होंने शपथ ली, उसके बाद में करीब करीब सत्तर लोगों की शपथ हुई। उसी दौरान बंगाल में, पश्चिम बंगाल में भाजपा में अंतर्द्वंद खुल के बाहर आ रहा था। खासकर पूर्व अध्यक्ष जो है भाजपा के बंगाल इकाई के dilipghosh, उन्होंने मुखर होकर ये कहा कि मदीनापुर में मैं पांच साल मेहनत करता रहा, मदीनापुर से ही मुझे चुनाव लड़ना था, लेकिन ऐन वक्त पे मुझे बगैर कॉन्फिडेंस में लिए मुझे बर्दवान दुर्गापुर भेजा गया, क्योंकि मदीनापुर से अग्निमित्रा पॉल को टिकट देना था। अग्निमित्रा पॉल ये suvenduadhikari के खास मानी जाती हैं। हश्र क्या हुआ, dilipghosh खुद बर्दवान दुर्गापुर से हार गए और मदीनापुर जहां से उनका जीतना तय था वहां से अग्निमित्रा पॉल हार गए। इस हार का ठिकरा किसके ऊपर? बिल्कुल शुभांदु, suvenduadhikari के ऊपर, जो दिल्ली तख्त के ब्लू आइड बॉय है। दूसरी बात उन्होंने कहा कि बंकुड़ा जिले के विष्णुपुर सीट से जीतने वाले भाजपा नेता सुमित्रा खान ने भी कहा कि ये दुर्भाग्य है भाजपा का कि यहां तृणमूल कांग्रेस के अभिषेक बनर्जी के कद लायक कोई नेता ही नहीं हमारे यहां। और यही है कि कई बार तो मुझे लगता है कि हमारे कुछ बड़े नेताओं ने टीएमसी से हाथ तो नहीं मिलाए, उनका इशारा वर्तमान अध्यक्ष सुकांत मुज-, मुजुमदार पर था। कृष्णानगर सीट से भाजपा की उम्मीदवार है rajmataamritarai, वो चुनाव हार गई। उनने कहा कि मैं स्थानीय लोगों की बात सुनती गई और उनके हिसाब चुनाव लड़ती गई और मैं हार गई। ये भाजपा ने ही मुझे हराया। यदि मैं अपने बलबूते पे चुनाव लड़ती तो शायद नतीजे अलग आते। उन्होंने कहा कि जो पैसे भेजे गए थे वो पैसे तक चुरा लिए इन लोगों ने। चेकबुक पे चेक साइन करने के बाद पूरी चेकबुक गायब हो गई।
उन्होंने कहा कि शुभेंदु अधिकारी पे विश्वास करके जो गलती की है उसका खामियाजा भाजपा को भुगतना पड़ा। टिकट खासकर दूसरे पार्टी से आए हुए लोगों को देना भाजपा को बहुत महंगा पड़ गया। 2021 में भी पार्टी ने वही गलती की थी कि बाहर के आने वाले लोगों को टिकट दिया और वो सब हार गए, या जो जीत गए वो वापस टीएमसी चले गए विधानसभा में। और इस बार भी लोकसभा में बाहर के उम्मीदवारों को टिकट देना पार्टी को भारी पड़ गया। कोलकाता उत्तर के पूर्व, कलकत्ता उत्तर कॉन्स्टिट्यूंसी है, वहां के पूर्व तृणमूल कांग्रेस के विधायक तपस कुमार राय और बशीरहाट सीट की राख पात्रा का बेहतरीन उदाहरण है। यह दोनों टिकट शुभेंदु के कहने पे ही दिए गए थे। इसी तरह तृणमूला से लौटने वाले अर्जुन सिंह को बैरकपुर से उतारा गया, वो बुरी तरह से हार गए। लोगों का कहना था कि उन सीट पे यदि समर्पित कार्यकर्ता जिन्होंने सालों BJP के लिए काम किया उन्हें टिकट देते तो शायद नतीजे कुछ और आते। पार्टी 2021 में पार्टी ने क्या किया था, दूसरे दलों से आने वाले लोगों को भारी तादाद में टिकट दिया था और क्या हुआ उसमें 7 विधायक तृणमूल कांग्रेस वापस चले गए। इसी तरह 2019 में जीतने वाले अर्जुन सिंह भी तृणमूल का दामन थाम लिया था। चुनावी पराजय के कारण संगठन की कमजोरी ही है, ये बार-बार सामने आ रहा है। केंद्रीय नेतृत्व की वजह से और ऊपर से जो केंद्रीय नेतृत्व ने जो फैसले थोपे हैं वो बंगाल इकाई के गले नहीं उतरे। यही कारण है कि भाजपा की इतनी बुरी हाल बंगाल में हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ब्रांड की बात करें तो जिन लोकसभा क्षेत्र में चुनावी सभा की, उनमें से 12 जगह पर भाजपा के उम्मीदवार को हार का सामना करना पड़ा। पश्चिम बंगाल में कुछ 23 सभाएं की थी। कोलकाता उत्तर में एक रोड शो भी किया था, लेकिन पूरे इलाके में पार्टी महज 7 सीटों पर ही जीत सकी। संदेश खाली इलाके में तो दो-दो बार सभाएं हुई, इसके बावजूद ना तो पार्टी बारासात में जीत सकी और ना ही बशीरहाट में। राज्य में जिस कोलकाता उत्तर इलाके में प्रधानमंत्री ने एकमात्र रोड शो किया था, वहां भी पार्टी नहीं जीत सकी।
कुछ जगह तीन चार केंद्रों को मिलाकर भी साझा रैली आयोजित की गई थी। तीन चार आसपास के जो लोकसभा क्षेत्र है उन सभी को उम्मीदवारों को स्टेज पे लाकर एक साझा रैली करती है। प्रधानमंत्री को देखने के लिए भीड़ तो उमड़ी, लेकिन उनका भाषण हिंदी में होने की वजह से समझ में नहीं आया। और इसके बाद प्रधानमंत्री स्थानीय मुद्दों के बजाय भारी भक्कम योजनाओं का जिक्र करते थे, जो लोगों के सर के ऊपर से चला गया। कहा यह भी जाता है कि संदेश खाली का एक्सपेरिमेंट बहुत ही वाहियात था और गले पड़ गया। शुरुआत में पूरे देश में संदेश खाली को प्रचारित किया गया कि वहां एक धर्म विशेष के लोगों द्वारा टीएमसी के सपोर्ट से महिलाओं का शोषण किया गया। बाद में कुछ वीडियो बाहर आए, उसमें जो सत्य बाहर आया वो रोंगटे खड़े करने वाला था। क्या भाजपा चुनाव जीतने के लिए इतना नीचे गिर सकती है क्या? बंगाल ये कैडर बेस्ड पार्टी का राज्य है। वहां लेफ्ट का कैडर था, वो राज कर रहे थे। ममता ने अपना कैडर डेवलप किया, उसने सत्ता हथियाई। भाजपा भी अपना कैडर डेवलप करेगी तो कुछ करिश्मा कर सकती है, लेकिन उधार के सिंदूर पे यदि भाजपा काम करेगी तो वहां पे नतीजे ऐसे ही आएंगे। कुल मिला के बंगाल से भाजपा को बहुत आशा थी, लेकिन उस बंगाल में भाजपा ने क्षेत्रीय क्षेत्रपों को दरकिनार करते हुए गणेश परिक्रमा करने वाले suvenduadhikari के भरोसे चुनाव लड़ा और हश्र सामने है। एक बार फिर ममता ने बता दिया कि mamtabanerjee बंगाल की शेरनी है। कुल मिलाकर इधर शपथविधि हो रहा है, सरकार बन रही है, उधर सिर फटवल हो रहा है। वही महाराष्ट्र और वही राजस्थान, वही उत्तर प्रदेश, सभी बड़े राज्य हैं जहां भाजपा को बहुत ज्यादा उम्मीद थी, लेकिन नाउम्मीदी हाथ लगी। इसका मुख्य कारण क्षेत्रीय क्षत्रपों को पार्टी ने विश्वास में नहीं लिया और केंद्र ने ये सोच के कि मोदी है तो मुमकिन है करके मोदी के चेहरे पे चुनाव लड़ा, जो चेहरा सिरे से कन्याकुमारी से लेके कश्मीर तक लोगों ने नकार दिया। जो हश्र अभी रैली उसका मैं बता रहा था बंगाल में, वही महाराष्ट्र में, वही राजस्थान में और वही यूपी में हुआ। राम का नाम भी अवध बचा नहीं पाया। ये बात अलग है कि अब जगन्नाथ की जय बोली जा रही है, लेकिन आने वाले समय में सरकार गठबंधन की कैसे चलाएंगे, इतनी जितनी बड़ी चिंता है उतनी बड़ी चिंता संगठन को फिर से स्ट्रीमलाइन करना है। भाजपा को दो फ्रंट पे लड़ना होगा। jpnadda अभी अध्यक्ष बने हैं, जो अध्यक्ष थे वो अभी मंत्री बने हैं। एक नए अध्यक्ष की भी तलाश होगी। वो नया अध्यक्ष कौन आता है, वो क्या अपना कुछ गुडविल देता है या पार्टी पे थोपा जाता है। यदि कोई रबर स्टैंप अध्यक्ष आया तो फिर पार्टी की हालत सुधरना मुश्किल होगी। लेकिन जनता के बीच में लोकप्रिय यदि कोई नेता अध्यक्ष बनता है तो शायद वो क्षेत्रीय क्षेत्रपों को विश्वास में लेंगे और कुछ अलग नतीजे सामने आने का एक भाजपा सोच सकती है। नहीं तो आने वाले तमाम चुनाव में, जो अभी हरियाणा में भी होना है, महाराष्ट्र में भी होना है, बाद में दिल्ली में भी होना है, यहाँ सभी जगहों पे संगठन चरमरा गया है, क्योंकि सबको दिल्ली की तरफ देखने की आदत है। जो लोकल बूथ लेवल पे काम करने वाले लोग हैं उनका क्या, उनके बारे में कोई नहीं सोचते। संघ क्या करता है, इनको संघ की जरूरत नहीं थी, फिर जरूरत आ पड़ी है। वर्तमान मंत्रिमंडल में संघ की छाया तो दिखती है, लेकिन क्या संघ फिर पूरी ताकत के साथ लगेगा या फिर वेट एंड वॉच करेगा? कई चीजें हैं। जब एक्सरे में मैं बंगाल देखता हूं तो मुझे धीरे-धीरे पूरा भारत का BJP का संगठन का परिदृश्य दिखता है। आज इतना ही, कल फिर आता हूं किसी विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा न्यूज़ लॉन्चर।